नमस्कार छात्रों, आज हम पढ़ेंगे Aluminium udhog. देखते हैं कि भारत में Aluminium udhog की क्या क्या स्थिति है, किस तरीके से इसका स्थानीयकरण होता है और यह क्या क्या उपयोग में आता है। तो इसके बारे में हम सबसे पहले जानते हैं कि एल्यूमिनियम हमें कौन से अयस्क से प्राप्त होता है। एल्यूमिनियम अगर हमें चाहिए तो इसके लिए हमें बॉक्साइट अयस्क की आवश्यकता पड़ती है। जब बॉक्साइट अयस्क को शुद्ध किया जाता है तो उससे हमें एक एलुमिना प्राप्त होता है और इसी एलुमिना से हमें एल्यूमिनियम की प्राप्ति होती है। अगर हम एल्यूमिनियम की बात करें तो यह एल्यूमिनियम एक हल्का पदार्थ है, यह जंग अवरोधी है और ऊष्मा का सुचालक है और लचीला है। यह इसकी एल्यूमिनियम की विशेषता है। It means aluminium बहुत हल्का है, जंग अवरोधी है, ऊष्मा का सुचालक है और लचीला यह होता है। Aluminium udhog को स्थापित करने के लिए विद्युत खर्च बहुत ज़्यादा होता है, इसलिए अगर हम देखें तो इसका टोटल विद्युत खर्च का इसके अंतर्गत आता है, टोटल खर्चा होता है उसमें से विद्युत खर्चा लगभग 25% का खर्चा होता है। इसलिए Aluminium udhog की स्थापना अधिकांशतः विद्युत उत्पादन जो संयंत्र हैं उन्हीं के पास में इस उद्योग की स्थापना की जाती है। इसे एक तो विद्युत की और कच्चे माल की सख्त आवश्यकता होती है। अगर हम Aluminium udhog के उपयोग के बारे में बात करें कि इसका उपयोग कौन कौन से क्षेत्रों में होता है, तो हवाई जहाज निर्माण में इसका उपयोग होता है, बर्तन बनाने में एल्यूमिनियम का उपयोग होता है, तार बनाने में इसका उपयोग होता है, भवन निर्माण में इसका उपयोग होता है और रेल के डिब्बे निर्माण में एल्यूमिनियम का उपयोग होता है। इसके अलावा बिजली के उपकरण बनाने में इसका उपयोग होता है, मोटर गाड़ी निर्माण में भी एल्यूमिनियम का उपयोग होता है और नाभिकीय कार्यक्रमों में एल्यूमिनियम का उपयोग होता है। तो इस प्रकार से एल्यूमिनियम के कई सारे उपयोग होते हैं। अगर हम इसके एल्यूमिनियम के उत्पादन के बारे में बात करें कि एल्यूमिनियम का उत्पादन में कौन कौन से देश प्रथम हैं और भारत का उनमें से कौन सा स्थान आता है, तो एल्यूमिनियम का उत्पादन की बात करें, एल्यूमिनियम का उत्पादन एल्यूमिनियम के उत्पादन की बात करें तो सबसे ज़्यादा एल्यूमिनियम का उत्पादन चीन देश में होता है और हमारे भारत का दूसरा स्थान है और इसके बाद में तीसरे स्थान पर रूस का होता है। इस प्रकार हमने देखा कि एल्यूमिनियम का उत्पादन सबसे ज़्यादा कहीं होता है तो वो चीन में होता है, दूसरे नंबर पर भारत का स्थान आता है और तीसरे नंबर पर रूस का स्थान आता है। अगर हम हमारे देश के राज्यों की बात करें तो उड़ीसा में सबसे ज़्यादा एल्यूमिनियम का उत्पादन होता है। इसका कारण ये है क्योंकि हमारे देश में बॉक्साइट का जमाव सबसे ज़्यादा उड़ीसा में पाया जाता है, इसलिए उड़ीसा में ही सबसे ज़्यादा एल्यूमिनियम का उत्पादन होता है। अगर हम बात करें एल्यूमिनियम उद्योग की स्थापना के बारे में तो एल्यूमिनियम उद्योग की स्थापना सबसे पहले भारत में पश्चिम बंगाल में जेके नगर में स्थापित हुआ था। ये 1937 में पश्चिम बंगाल में, 1937 में पश्चिम बंगाल में जेके नगर में पहला कारखाना स्थापित किया गया था। यह एल्यूमिनियम कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के अंतर्गत इस कारखाने को स्थापित किया गया था। इसके अलावा भारत में कई एल्यूमिनियम संयंत्र हैं, जिनमें से है रेणुकूट जो उत्तर प्रदेश के अंतर्गत है, मुरी बिहार में है, जेके नगर पश्चिम बंगाल में है, यह अंगुल, कोरबा, हीराकुंड, झारसुगुड़ा, मैटूर, अलुपुरम, इसके अलावा और छोटे मोटे कई संयंत्र हैं जिनका हम अभी वर्णन करेंगे। अगर हम एल्यूमिनियम उद्योग की समस्याओं के बारे में बात करें कि एल्यूमिनियम उद्योग की क्या क्या समस्याएं हैं, अगर हम इसके समस्याओं की चर्चा करें तो विदेश व्यापार में स्पर्धा, विदेश व्यापार में स्पर्धा है, यह इसकी प्रमुख समस्या है। निर्यात में वृद्धि में असमर्थता, क्योंकि अधिकांशतः एल्यूमिनियम का हम यहाँ उपयोग कर लेते हैं एवं हमारे यहाँ पर निर्यात करने के लिए कई सारी चीज़ों का अभाव है, चाहे वो प्रशासन की कमी हो, चाहे वो यहाँ पर उद्योगों स्थापित करने वाले का मनोबल का गिरना हो या फिर निर्यात करने की सुविधाएं हों। इन सारे कारण निर्यात में वृद्धि में हमारा देश में असमर्थता पाई जाती है। और एक शक्ति के संसाधनों का केंद्रीकरण बहुत ज़्यादा पाया जाता है। शक्ति के संसाधनों का केंद्रीकरण। हमने यह देखा है कि लगभग कुल खर्च का विद्युत उत्पादन में, विद्युत के इसके उपयोग में लगभग 25% का खर्चा हो जाता है। तो इसे कोयला के स्थापित करने वाले कोयला जहाँ पर जमा होते हैं उन वाले क्षेत्रों में एल्यूमिनियम उद्योग को स्थापित किया जाता है, जैसे झारखंड में, उड़ीसा में, पश्चिमी बंगाल में, छत्तीसगढ़ में। ये प्रमुख एरिया है जहाँ पर एल्यूमिनियम संयंत्र की स्थापना की गई है। उन सब का कारण यह है कि शक्ति के संसाधनों का जमाव अधिकतर इसी एरिया में पाया जाता है, इसलिए हमारे यहाँ शक्ति के संसाधनों का केंद्रीकरण होने के कारण एल्यूमिनियम उद्योग अधिकतर उस जगह पे ही स्थापित किया गया है। और इसके अलावा है उत्पादन की ऊंची लागत। उत्पादन की ऊंची लागत, उत्पादन की ऊंची लागत की वजह से यह एल्यूमिनियम का उद्योग हर कहीं स्थापित नहीं हुआ है और यह एक इसकी समस्या है, क्योंकि इसके लिए जो कच्चे माल की आवश्यकता है और बिजली की जो आवश्यकता है उसकी लागत काफ़ी ऊंची होती है। परिवहन की लागत, निवेश की लागत, कच्चे माल की लागत, इन सबको श्रम की, इन सब के कारण इसकी उत्पादन की लागत काफ़ी ऊंची होती है। घरेलू विशाल बाजार, घरेलू विशाल बाजार होने के कारण इसका अधिकांशतः खपत इंडिया में ही हो जाता है और विदेशों में हम इसका निर्यात नहीं कर पाते हैं, इसलिए घरेलू विशाल बाजार भी यह एक समस्या बन करके निकला है। तो इस प्रकार इसकी कई समस्याएं, एक तो विदेश व्यापार में स्पर्धा, निर्यात में वृद्धि में असमर्थता, शक्ति के संसाधनों का केंद्रीकरण होना, उत्पादन की ऊंची लागत होना और घरेलू विशाल बाजार होना, इस प्रकार से इसकी कई सारी समस्याएं इस उद्योग की हैं। अब हम देखते हैं इसके अलावा कि ये उद्योग कहाँ कहाँ हैं और कौन कौन से प्रमुख केंद्र हैं। 1937 में सबसे पहले भारत में हमने बताया कि पश्चिमी बंगाल में 1937 में आसनसोल के निकट एक जेके नगर है, वहाँ पर एल्यूमिनियम का एक सबसे पहला संयंत्र स्थापित किया गया था। उसके बाद में 1938 में यह इंडियन एल्यूमिनियम कॉरपोरेशन लिमिटेड के अंतर्गत 1938 में भारत में 4 कारखानों की स्थापना की गई थी, जिसमें पहला कारखाना मुरी था। यह मुरी कारखाना उस टाइम पर तत्कालीन बिहार में था और वर्तमान में यह झारखंड में स्थित है। इसके बाद में इसके अंतर्गत एक कारखाना अल्लूपुरम में स्थापित किया गया था, जो वर्तमान में केरल में है। इसके अलावा एक कारखाना बेलेरू में स्थापित किया गया था, यह कारखाना पश्चिम बंगाल में, और एक कारखाना उड़ीसा में झारखंड में स्थापित किया गया था। यह इंडियन Aluminium corporation limited जो इंडाल की स्थापना की गई थी वह भारत में कनाडा के सहयोग से स्थापना की गई थी। अगर इसके बारे में हम एक एक के बारे में विचार करें और देखें तो यहाँ पर मुरी में, यहाँ पर बॉक्साइट से एलुमिना तैयार किया जाता है। इस मुरी में बॉक्साइट से एलुमिना तैयार किया जाता है, एलुमिना यहाँ पर, तो यहाँ पर बॉक्साइट से एलुमिना तैयार किया जाता है मुरी के अंतर्गत, और बाद में और यहाँ से एलुमिना को दूसरी जगह भेजा जाता है। और बॉक्साइट यहाँ पर लोहरदगा की खानों से प्राप्त होती है। मुरी में लोहरदगा की खानों से बॉक्साइट की प्राप्ति होती है। और दामोदर घाटी से इसे कोयले की प्राप्ति हो जाती है। यहाँ पर एक दामोदर नदी है जहाँ से इसे, और वो दामोदर घाटी का जो क्षेत्र है वहाँ से जल विद्युत की और कोयले की प्राप्ति इस मुरी वाले या संयंत्र को प्राप्त हो जाती है। इसके बाद में हम ये अलुपिरम जो ये केरल में स्थित है, तो अलुपिरम या अलवाया कहते हैं। तो मुरी से एलुमिना मंगाया जाता है और एल्यूमिनियम पिंड यहाँ तैयार किए जाते हैं। तो मुरी से एलुमिना यहाँ एलुपुरम में मंगाया जाता है और यहाँ पर एल्यूमिनियम के पिंड तैयार किए जाते हैं। यहाँ से इतनी लंबाई में परिवहन करके यहाँ से पूरा एलुमिना मंगाया जाता है। और जल विद्युत यहाँ पल्लीवासल एक योजना है, उससे यहाँ पर एक जल विद्युत की प्राप्ति हो जाती है। पल्लीवासल परियोजना है जल विद्युत की, वहाँ से इसे जल विद्युत की प्राप्ति हो जाती है पल्लीवासल परियोजना के कारण। इसके अलावा अगर हम ये बेलूर को देखें, यह बेलूर यहाँ पश्चिमी बंगाल में स्थित है। इस वाले कारखानों की बात करें तो अलवाए से एल्यूमिनियम पिंड लाकर और उससे यहाँ चादर तैयार की जाती है। यहाँ से एल्यूमिनियम पिंड तैयार किए जाते हैं, यहाँ से एल्यूमिनियम पिंडों को वापस यहाँ पे बेलूर में ले जाया जाता है, जहाँ पे एल्यूमिनियम की चद्दर तैयार की जाती है बेलूर में। तो एल्यूमिनियम की चद्दर इंडाल संयंत्र के अंतर्गत ये बेलूर में एल्यूमिनियम की चद्दरें तैयार की जाती हैं। इसके बाद में ये हीराकुंड जो यह उड़ीसा में, यह भी इंडाल का एक कारखाना है। इसके अंतर्गत मुरी से एलुमिना लाकर उसे एल्यूमिनियम तैयार किया जाता है। यहाँ पर भी ये मुरी से तुरंत ही एलुमिना लाया जाता है और यहाँ पे एल्यूमिनियम तैयार किया जाता है। इस कारखाने को जल विद्युत हीराकुंड परियोजना से प्राप्त हो जाती है। हीराकुंड परियोजना से यहाँ पर जल विद्युत की प्राप्ति होती है। इसके अलावा बेलगांव में भी एक इसका कारखाना है। Balco, Bharat aluminium corporation limited, Bharat aluminium corporation limited, इसकी स्थापना 1965 में रूस के सहयोग से की गई थी और इसका मुख्यालय इस कोरबा में और कोरबा छत्तीसगढ़ के अंतर्गत है। इसका एक कारखाना महाराष्ट्र में रत्नागिरी में भी स्थित है।
अगर हम इसके बारे में बात करें तो कोरबा को यहाँ बॉक्साइट अमरकंटक के पठार से प्राप्त हो जाती है। यहाँ पर छत्तीसगढ़ और यहाँ ये मध्य प्रदेश के एरिया में यहाँ पर एक अमरकंटक की पहाड़ी है। इस अमरकंटक क्षेत्र से यहाँ पर ये बॉक्साइट की प्राप्ति हो जाती है कोरबा को। और कोरबा तापीय संयंत्र एक तापीय संयंत्र भी है जिसे यहाँ पर विद्युत की प्राप्ति कोरबा को हो जाती है। इसके अंतर्गत हम देखें तो इसके दो संयंत्र हैं, एक तो कोरबा है और एक महाराष्ट्र में रत्नागिरी भी है। रत्नागिरी इस जगह पे है। रत्नागिरी भी बालको के अंतर्गत आता है। बॉक्साइट मैंने बताया अमरकंटक के पठार से प्राप्त हो जाता है और सतारा से प्राप्त हो जाता है। और कोयना जल विद्युत परियोजना से इसको रत्नागिरी को जल विद्युत की प्राप्ति हो जाती है। इस प्रकार से यह हमारा बालको संयंत्र था। इसके अलावा तीसरी कंपनी है HINDALCO. यह 1968 में स्थापित हुई अमेरिका के सहयोग से। अमेरिका के सहयोग से HINDALCO की स्थापना 1968 में भारत में होती है और इसका मुख्यालय उत्तर प्रदेश के रेणुकूट नामक स्थान पर है। इसका नाम है HINDALCO. इसे बॉक्साइट यहाँ से झारखंड से प्राप्त हो जाता है और यहाँ विद्युत की प्राप्ति रिहंद परियोजना है यहाँ पर, जहाँ से रिहंद परियोजना से इसे जल विद्युत की प्राप्ति हो जाती है। ये जो रेणुकूट है यह उत्तर प्रदेश के सोनभद्र जिले में स्थित है और बॉक्साइट झारखंड से, जहाँ रांची और पलामू है वहाँ से प्राप्त हो जाए। चूने का पत्थर भी विंध्याचल क्षेत्र से और विद्युत की शक्ति जैसे हमने बताया यह रिहंद से प्राप्त हो जाती है। एक एल्यूमिनियम की कंपनी है NALCO, NALCO। यह NALCO कंपनी 1981 में भारत में स्थापित होती है फ्रांस के सहयोग से। NALCO NALCO, NALCO राष्ट्रीय Aluminium company limited या national aluminium company limited, national aluminium company limited. यह कंपनी भारत में फ्रांस के सहयोग से 1981 में भारत में स्थापित होती है। इसके अंतर्गत हम देखते हैं तो दो कारखाने मुख्यतः हैं, एक तो दामनजोड़ी और एक अंगुल। दामनजोड़ी और अंगुल ये दोनों के दोनों उड़ीसा में पड़ते हैं, जो NALCO के अंतर्गत कारखाने इसके आते हैं।
तो NALCO को बॉक्साइट, ये पंचपतमाली एक क्षेत्र है जो कोरापुट में पड़ता है, पंचपतमाली यहाँ पर पड़ता है कोरापुट में, यहाँ से इसको बॉक्साइट की प्राप्ति हो जाती है। और हीराकुंड से जल विद्युत की शक्ति इसको प्राप्त हो जाती है। इस प्रकार से NALCO 1981 में भारत में स्थापित हुआ था। दामनजोड़ी जो कोरापुट जिले उड़ीसा में है, यहाँ एल्यूमिनियम का प्लांट है। और अंगुल ये भी है उड़ीसा में है, यहाँ संद्रावक या स्मेल्टर का प्लांट है। इस प्रकार से ये NALCO समाप्त होता है। यह NALCO एशिया का सबसे बड़ा एल्यूमिनियम उत्पादन करने वाला संयंत्र है। इसके बाद में हम देखते हैं MALCO, Madras aluminium limited. Madras aluminium limited की स्थापना यहाँ मैटूर में की गई है। इसके साथ में यहाँ चेन्नई में भी इसका एक और कारखाना है MALCO का। तो MALCO की स्थापना 1965 में की गई है। MALCO की स्थापना भारत में कब हुई है? 1965 में। यह MALCO इटली के सहयोग से भारत में स्थापित की गई है, इटली के सहयोग से। MALCO की स्थापना इटली के सहयोग से भारत में यह मैटूर क्षेत्र में स्थापित की गई है MALCO, जिसका नाम है मद्रास Aluminium company limited. इसके कारखाने मैटूर, सलेम और चेन्नई इस वाले एरिया में स्थापित हैं और इसे बॉक्साइट की प्राप्ति सेवराय और जावादी की पहाड़ियों से इसको हो जाती है। यहीं सेवराय और जावादी की पहाड़ियां हैं जहाँ से इन्हें बॉक्साइट की प्राप्ति हो जाती है। चूना पत्थर की प्राप्ति भी सेवराय की पहाड़ियों से हो जाती है और विद्युत की प्राप्ति यहाँ पर स्थापित एक मैटूर का बांध है जहाँ से इसे MALCO को विद्युत की प्राप्ति हो जाती है। इसके बाद में हम देखते हैं वेदांता, यह जर्मनी की सहायता से झारसुगुड़ा में इसे स्थापित किया गया है। वेदांता को जर्मनी की सहायता से झारसुगुड़ा में स्थापित किया गया है भारत में, और इसे बॉक्साइट की प्राप्ति झारखंड से और विद्युत की प्राप्ति ताप विद्युत परियोजनाओं से हो जाती है। इस प्रकार हम देखते हैं एल्यूमिनियम कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया। इसके अंतर्गत हमने देखा कि 1937 में जेके नगर में यह कारखाना स्थापित किया गया था। इस कारखाने को बॉक्साइट की प्राप्ति लोहरदगा से प्राप्ति होती है और जल विद्युत की प्राप्ति दामोदर घाटी निगम से इसे प्राप्त हो जाती है।
और हमने ये देखा कि यहाँ पर जितना भी ये पूरा एल्यूमिनियम का उत्पादन होता है इसका अधिकांशतः विशाखापट्टनम बंदरगाह से यूरोप को निर्यात कर दिया जाता है। और भारत में सबसे बड़ी कंपनी जो एशिया की भी एल्यूमिनियम उत्पादन करने वाली सबसे बड़ी कंपनी है NALCO, national aluminium company limited, जो 1981 में फ्रांस की सहायता से स्थापित की गई थी। इस प्रकार से हमने एल्यूमिनियम उद्योग के बारे में जाना कि इसे कौन कौन से कच्चे माल की आवश्यकता होती है, एल्यूमिनियम का उपयोग क्या है और इसके संयंत्र कितने भारत में लगे गए हैं। भारत में मुख्यतः आठ संयंत्र यहाँ लगे हुए हैं, स्थापित हैं। और भारत हमारा जो एल्यूमिनियम उत्पादन में चीन के बाद में दूसरा स्थान रखता है और यह बहुत ही उपयोगी उद्योग है, बहुत ही एल्यूमिनियम बहुत उपयोग आता है। इस प्रकार से हमारा ये एल्यूमिनियम नाम का चैप्टर समाप्त होता है। नमस्कार, धन्यवाद।